What's up guys, welcome back to my channel, मेरा नाम है मतियास, आप सबको मालूम होगा इस साल आइपोन 14 सीरीज आने वाला है, लेकिन आइपोन 14 सीरीज के अंदर आइपोन 14 मीनी नहीं आएगा, आप सबको मालूम है लास्ट जो आइपोन 13 मीनी ही था, क्योंकि उतना अच्छा सक्सेस्फुल नहीं रहा जितना आपल ने एकस्पेट किया था, आपल की समझदारी यही थी कि वो जो आइपोन 14 मीनी को डिस कंटिनुए भी करने वाला है, उसकी देगा हमको आइपोन 14 मैक्स देखने के मिलेगा, चार मॉडल्स होंगी इस साल के अंदर भी आइपोन 14, 14 मैक्स, आइपोन 14 प्रो औ आइपोन 14 के जो नॉन प्रो मॉडल्स होंगे, उसके अंदर हमको जो नॉच और 120 हर्स का डिस्पेल नहीं मिलेगा, मतब नॉच आएगी और 60 हर्स का ही पैनल होगा, 120 हर्स नहीं होगा, जो प्रो मॉडल्स होंगे 14 प्रो, 14 प्रो मैक्स के अंदर हमको जो है 120 हर्स ही मिलेग आपको 128 का display मिलेगा और जो non-pro models होगा जो बेस वेरेंट होगा आइफोन 14 उसका दर 60 हर्ट्स का ही पैनल आएगा तो यहां पर अच्छी नियूज है दस्तों क्यों अच्छी नियूज है वह भी मैं आपको explain करता हूँ जिसका budget जो है और एक बाद दोस्तों इसका price दो 70,000 रुपिस रही होगा जितना 13 मीनी का था इसका price तकरीबाद 95 से लेके 1 लाग के आसपास हो सकता है और एक बाद दोस्तों जिसका budget 1 लाग है और जिसको 120 हर्ट दिस्प्ले के लिए जाना जो है मतला उसको पसंद है तो वो डिरेक्ली 14 प्रो बाई करेगा लेकिन अभी उसके पाद option रह जाएगा अगर 14 मैक्स के अंदर 120 हर्ट आएगा तो वो एक लाग क्या सपास को बाई कर सकता है काफी अच्छा एक options रहेगा उनके लिए जो लोग प्रो डिस्प्ले के लिए जाना चाते है साथी साथ बाकि ज चीज़े आपको देखने के लिए मिलेगी लेकिन एक option बन जाएगा जिसको प्रो मोशन के डिस्प्ले पसंद है वो लोग के लिए दुस्तों काफी helpful हो सकता है यह चीज आदी है तो आप मुझे बताएगे अगर इसका प्राइज एक लाग क्या सपस आता है 128 आता है तो आइपोन 14 प्रो या 14 प्रो मैक्स पच्छेस करें मुझे कॉमेंट करके ज़ो है जरूर बताना और ऐसे ही एपल सेटेट कॉंटेंट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाइक कर देना मिलता हो आपको अगली वीडियो में तब तर के लिए आपको